begumganj से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट। कुत्ते के भौंकने पर महिला पर लाठी से किया हमला, महिला गंभीर रूप से घायल, रायसेन किया रेफर। पुलिस ने आरोपी के विरुद्ध किया मामला दर्ज। पालतू कुत्ते का एक नशेड़ी युवक पर भौंकना पड़ा महंगा। जब नशेड़ी युवक द्वारा यह आरोप लगाते हुए कि वह हमें गालियां बक रही है, इसलिए कुत्ता हम पर भौंकने लगा और लाठी से महिला के ऊपर तड़बा तोड़ हमला कर दिया, जिससे वह लहूलुहान हो गई। महिला सिविल अस्पताल begumganj लेकर आए, जहां पर प्राथमिक उपचार के बाद जिला चिकित्सालय रायसेन रेफर कर दिया गया। पूरा मामला रायसेन जिले के begumganj जनपद अंतर्गत जमुनिया गांव का है। हम आपको बता दें, ग्राम जमुनिया निवासी अमर सिंह अपने परिवार के साथ बेटी के घर की दलान में बैठे हुए थे। तभी गांव का ही एक पप्पू नामक युवक हाथ में लाठी लिए हुए नशे की हालत में वहां आया। जैसे ही उसने लाठी पटकी, हाथ लगाया तो कुत्ता भौंकता हुआ उसकी ओर लपका। कुत्ते को कंट्रोल करने के लिए उनकी बेटी आगे आ बढ़ी। तभी पप्पू ने उसे गंदी गालियां देते हुए और यह कहते हुए, तुमने गालियां बकी हैं इसलिए कुत्ता मेरी तरफ लपका है, तभी लाठी से हमला कर दिया। बैठे हुए लोग बचाने को दौड़े, तब तक पप्पू वहां से भाग गया। महिला को गंभीर अवस्था में सिविल अस्पताल लाया गया। यहां से 108 के माध्यम से जिला चिकित्सालय रायसेन भेज दिया गया। begumganj से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की रिपोर्ट।